Hello friends, welcome back my YouTube channel Aanand career institute. दोस्तों, अगर आप तैयारी कर रहे हैं Air force, Mp police और SSC CGL, तो गाइस यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। गाइस हर इस एग्जाम में दो, एक से दो नंबर में यह क्वेश्चन पूछा जाता है, राष्ट्रीय दिवस क्या है, राष्ट्रीय दिवस किस डेट में कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो चलिए गाइस हम स्टार्ट करते हैं राष्ट्रीय दिवस की किस तिथि में कौन सा दिवस मनाया जाता है और हम डिटेल में भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस जो 12 जनवरी है उसे उस दिन हम क्या मनाते हैं, तो 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की स्मृति में मनाया जाता है। यह रही गाइस स्वामी विवेकानंद की फोटो। ये है स्वामी विवेकानंद जिनके जन्म दिवस को ही हम राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि इन्होंने जो है युवाओं के जागृति के लिए, उन्हें उनके उत्थान के लिए बहुत सारे ऐसे कार्य किए हैं जिससे कि जो संयुक्त, इससे रिलेटेड जो फैक्ट है मैंने यहाँ पे नोट डाउन कर रखा है, आप देख सकते हैं। जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उन्होंने निर्णय लिया कि जो उन्नीस सौ चौरासी है ईस्वी को अंतर्राष्ट्रीय युवा संघ युवा वर्ष घोषित किया उन्होंने, और इसके महत्व का विचार करते हुए भारत सरकार ने भी घोष घोषणा की कि सन उन्नीस सौ चौरासी को 12 जनवरी यानी स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन, जो उनके जन्मदिन होता है गाइस 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद का, और उनका जो जन्मदिन दिवस है उसे ही हम राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाएंगे। यह जो है संयुक्त राष्ट्र संघ ने जब निर्णय लिया था कि उन्नीस सौ चौरासी को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस जब घोषित किया था, तो भारत ने भी इस बारे में विचार किया और उन्नीस सौ चौरासी से हम इसे मनाते आ रहे हैं और 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर। अब हम देख लेते हैं 15 जनवरी को क्या मनाया जाता है। तो हमारा सेकंड डेट है गाइस 15 जनवरी, इसमें हम थल सेना दिवस मनाते हैं। थल सेना दिवस मनाया जाता है 15 जनवरी को। अब हम इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देखते हैं। सो जो सेना दिवस के अवसर पर पूरा देश थल सेना की वीरता, आदम्य साहस और शौर्य की कुर्बानी की दास्ता को बयान करता है। जगह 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 इसमें कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। दिल्ली सेना मुख्यालय के साथ साथ देश के कोने कोने में जो है कार्यक्रम किए जाते हैं। शक्ति प्रदर्शन के अन्य कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाता है। जो हमारा थल सेना दिवस है, भारतीय सेना दिवस भी हम इसे कहते हैं। थल सेना दिवस, भारतीय सेना दिवस यह 15 जनवरी को मनाया जाता है। आवृत्ति जो है साल में एक बार मनाया जाता है थल सेना दिवस, जो कि 15 जनवरी को मनाया जाता है। और जो है सेना के लिए यह जो दिवस है वह समर्पित है। सेना दिवस भारत के हर बर, में हर वर्ष 15 जनवरी को लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल, जो लेफ्टिनेंट जनरल थे फिल, फील्ड मार्शल के ए एम करियप्पा के भारतीय थल सेना के शीर्ष कमांडर का पदभार ग्रहण करने के उपलक्ष्य पे मनाया जाता है। जो थल सेना दिवस है हम क्यों मनाते हैं, तो जो मैंने आपको बताया यह है।
अब हम देख रहे हैं 24 जनवरी। 24 जनवरी को गाइस राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। आज राष्ट्रीय बालिका दिवस है, यह हर वर्ष 24 जनवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय बालिका दिवस भारत में हर साल 24 जनवरी को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत महिलाओं एवं बाल विकास भारत सरकार ने जो 2008 में इसकी शुरुआत की थी। इस दिन को विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है, जिसमें save the girls, childs, child sex ratio और बालिकाओं के लिए स्वास्थ्य की सुरक्षा, वातावरण बनाने सहित जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। इसमें यह राष्ट्रीय बालिका दिवस, इसको हम राष्ट्रीय बालिका दिवस के नाम से जानते हैं। आधिकारिक रूप भी इस जो दिवस का आधिकारिक रूप से नाम है राष्ट्रीय बालिका दिवस ही है गाइस, जो भारत में मनाया जाता है, 24 जनवरी को मनाया जाता है और यह राष्ट्रीय स्तर पे मनाया जाता है भारत में 24 जनवरी को। और यह उन बच्चों के लिए हैं, जैसे इसमें निम्न कार्यक्रम किए जाते हैं, save the girl, childs, child sex ratio और बालिकाओं के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा, वातावरण बनाने सहित जागरूकता कार्यक्रम इसमें शामिल किए जाते हैं। तो 24 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय बालिका दिवस। अब हम देख रहे हैं 26 जनवरी। मुझे बताने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, 26 जनवरी को भारत का गणतंत्र दिवस मनाया जाता है गाइस। भारत का जो गणतंत्र दिवस है, भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है जो प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। इस दिन 1950 को भारत सरकार अधिनियम एक्ट जो 1935 है उसको हटाकर भारत का संविधान लागू किया गया था। एक स्वतंत्र गणराज्य बनने और देश के कानून का राज्य स्थापित करने के लिए यह संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 को जो है इसे एक लोकतांत्रिक सरकारी प्रणाली के साथ लागू किया गया था। 26 जनवरी को इसीलिए चुना गया गया। इसका क्या कारण है कि 26 जनवरी को चुना गया? तो 26 जनवरी को इसलिए चुना गया क्योंकि 1930 में इसी दिन जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है आईएनसी ने भारत को एक पूर्ण स्वराज्य घोषित किया था, इसलिए हम 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। आई होप आपको 26 जनवरी से रिलेटेड फैक्ट समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। अब हम देख रहे हैं 30 जनवरी। 30 जनवरी को गाइज हम शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं, जो बापूजी की पुण्यतिथि के स्मृति में हम जो उसे ही शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं 30 जनवरी को। इससे रिलेटेड जो फैक्ट है नीचे दिया गया है। शहीद दिवस जो है हर साल 30 जनवरी को मनाया जाता है। बापू की पुण्यतिथि को हर साल शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है गाइस। जो गोडसे हैं उन्होंने 30 जनवरी 1948 इन्होंने ही बापू के सीने में गोली मारकर उनकी हत्या कर दी थी। उन्होंने 30 जनवरी 1948 को बापू का सीना उस वक्त छलनी कर दिया जब वे दिल्ली के बिरला भवन में शाम की प्रार्थना सभा में उठ रहे थे। गाइस उसी को ही हम शहीद दिवस के रूप में मनाने जाने लगा है। इसी को बापू की पुण्यतिथि की स्मृति में 30 जनवरी को हम यहाँ मना रहे हैं।
30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में तो मनाते ही है गाइस, साथ ही साथ 30 जनवरी को राष्ट्रीय कुष्ठ रोग दिवस भी मनाया जाता है। राष्ट्रीय कुष्ठ रोग उन्मुक्तिकरण दिवस 30 जनवरी को मनाया जाता है। क्या होता है अब कुष्ठ रोग होता क्या है? तो कुष्ठ रोग में यह एक संक्रमण संक्रमण रोग है, संक्रामक बैक्टीरियल रोग होता है यह। और यह जो है कौन से बैक्टीरिया के कारण होता है गाइस? तो यह होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे के कारण यह रोग होता है कुष्ठ रोग। जो संक्रामक रोग है यह कुष्ठ रोग, और यह माइकोबैक्टीरियम लेप्रे नामक जीवाणु के कारण होता है। यह रोग मुख्य रूप से त्वचा संबंधित तंत्रिकाओं तथा आंखों को प्रभावित करता है। भारत सरकार ने इस रोग को समाप्त करने के ही लिए ही राष्ट्रीय कुष्ठ रोग निवारण कार्यक्रम शुरू किया था, जिसे हम राष्ट्रीय कुष्ठ रोग उन्मुक्तिकरण दिवस के रूप में 30 जनवरी को मनाते हैं। ये हैं गाइस तटरक्षक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं कि यह जो तटरक्षक दिवस है 1978 से स्टार्ट हुआ है, वर्तमान में भी चल रहा है, 1978 से स्टार्ट है। इसका जो तटरक्षक सेना है उनका मुख्यालय नई दिल्ली में है। वयम रक्षा इसका आदर्श वाक्य है, अर्थात हम रक्षा करते हैं। और यह प्रतिवर्ष एक फरवरी को मनाया जाता है तटरक्षक दिवस। एक फरवरी को तटरक्षक दिवस तो मनाया ही जाता है, साथ ही साथ एक फरवरी को ही कल्पना स्मृति दिवस भी मनाया जाता है। कल्पना चावला को अगर आप पहचानते होंगे गाइस, जरूर आपने इनके बारे में पढ़ा होगा। यह एक अंतरिक्ष यात्री हैं जिनकी याद में ही हम एक फरवरी को कल्पना स्मृति दिवस मनाते हैं। इनका जन्म गाइस पंद्रह मार्च वो सोलह सॉरी गाइस सत्रह मार्च उन्नीस सौ बासठ को हुआ था और एक फरवरी 2003 में इनकी मृत्यु हो गई है। भारतीय अंतरिक्ष यात्री थी यह, अंतरिक्ष शटल मिशन विशेषज्ञ भी यह रही हैं और अंतरिक्ष जाने वाली प्रथम भारतीय महिला थी यह। इनके बारे में यह फैक्ट है गाइस। और यह जो इनकी जो मृत्यु हुई थी कोलंबिया अंतरिक्ष यान आपदा, जो आपको मालूम होगा कोलंबिया अंतरिक्ष यान आपदा में जो सात यात्री मारे गए थे उनमें से एक यह थी कल्पना चावला, और इन्हीं की स्मृति की याद में हम कल्पना चावला दिवस मनाते हैं। कल्पना चावला जैसे जो अंतरिक्ष यात्री हैं उनसे रिलेटेड फैक्ट यहाँ है। राष्ट्रीय 24 फरवरी को गाइस केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी को मनाया जाता है। विवरण में मैंने इसके नीचे दिया हुआ है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस केंद्रीय वित्त मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय उत्पाद एवं सीमा शुल्क विभाग द्वारा देश भर में प्रतिवर्ष 24 फरवरी को मनाया जाता है। यह भारत में 24 फरवरी को मनाया जाता है गाइस। इसका मनाने के पीछे उद्देश्य क्या है? तो इसका लक्ष्य आम लोगों में जो है उत्पाद शुल्क और सेवा शुल्क की अहमियत बताने के लिए यह मनाया जाता है केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी को।
अन्य जानकारी यहाँ है कि यह दिवस 24 फरवरी 1944 को केंद्रीय उत्पाद शुल्क और नमक कानून लागू किए जाने के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। 24 फरवरी जो 1944 है उसमें ही गाइस नमक कानून तोड़ा गया था, तो नमक कानून उनके लागू किए जाने के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष यह मनाया जाता है। अब हम देख रहे हैं 28 फरवरी। 28 फरवरी को गाइस राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। 28 फरवरी को यह मनाया जाता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाने के पीछे उद्देश्य क्या है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है विज्ञान से होने वाले लाभों के प्रति समाज में जागरूकता लाने और वैज्ञानिक सोच पैदा करने के उद्देश्य से राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद तथा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तत्वावधान में यह हर साल 28 फरवरी को भारत में मनाया जाता है। गाइस जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है, जो हमारे डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन जो कि भारतीय वैज्ञानिक हैं, इन्होंने जब रमन पुरस्कार रमन प्रभाव की खोज की थी, इसी कारण इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला 1930 में। तो उसी उपलक्ष्य में हम यहाँ मनाते आ रहे हैं। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस रमन प्रभाव की खोज के कारण मनाया जाता है। इस खोज की घोषणा भारतीय वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर वेंकट रमन या सर सी वी रमन ने 28 फरवरी सन 1928 में की थी। जो चंद्रशेखर वेंकट रमन जो भारतीय वैज्ञानिक हैं, इन्होंने रमन प्रभाव की खोज 28 फरवरी सन उन्नीस सौ 1928 को यहाँ प्रस्तुत किया था देश के वर्ल्ड के समक्ष, और इस खोज के लिए उन्हें जो है 1930 में नोबेल पुरस्कार दिया गया। और यह जो नोबेल पुरस्कार है गाइस, भारत में किसी भी भारतीय व एशियन व्यक्ति के द्वारा जीता गया पहला नोबेल पुरस्कार था। सो यह है 28 फरवरी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस से रिलेटेड फैक्ट। आई होप आपको यह बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। अब हम देख रहे हैं 14 अप्रैल। 14 अप्रैल को गाइस अंबेडकर जयंती के रूप में मनाया जाता है। इसे हम डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जयंती भी कहते हैं या भीम जयंती के नाम से भी इसे जाना जाता है। अंबेडकर जयंती को 14 अप्रैल को मनाया जाता है। इससे रिलेटेड फैक्ट यह है गाइस, जो डॉक्टर अंबेडकर जयंती है या फिर इसे भीम जयंती के नाम से भी जानते हैं, भीमराव अंबेडकर जिन्हें डॉक्टर बाब, बाबा साहेब अंबेडकर के नाम से भी जाना जाता है, इनका जन्म 14 अप्रैल को पर्व के रूप में भारत समेत पूरे संसार में मनाया जाता है। इनके जो जन्म दिवस है उसे ही पर्व के रूप में मनाया जाता है। गाइस क्यों मनाते हैं? तो इसे हम समान, इनका जो जन्म है उसे हम समानता दिवस या फिर विज्ञान दिवस के रूप में भी मनाते हैं 14 अप्रैल को, क्योंकि जीवन भर समानता के लिए संघर्ष करने वाले अंबेडकर को समानता का प्रतीक और ज्ञान का प्रतीक माना जाता था, इसलिए हम इसे समानता का समानता दिवस या ज्ञान दिवस के रूप और ज्ञान दिवस के रूप में इनका जो जन्मदिन है उसे मनाते हैं। अंबेडकर विश्व भर में मानव अधिकार आंदोलन, संविधान निर्माण एवं उनकी उसकी प्रकांड विद्वान के लिए जाने जाते थे।
और यह दिवस उनके प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए मनाया जाता है। I hope आपको अंबेडकर जयंती से रिलेटेड फैक्ट पता चल गए होंगे। चौदह अप्रैल को यह मनाया जाता है।
I hope this video is really helpful for you guys. Thank you for watching my whole video and do subscribe my channel and press bell icon. That's why जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए।